हेलो दोस्तों दोस्तों कैसे हैं आप लोग दोस्तों थंड के मौसम में एक खास खटा मीटा फल होता है जिसका नाम होता है बेर दोस्तों ये फल इतना कमाल का है कि क्या बताओं छोटा सा फल है लेकिन फाइदे बेशुमार जी हां थंड के मौसम में अगर आप बेर का सेवन करते हैं तो इससे जो मौसम से जो भी जो भी समस्याई है उससे आपको दूरी मिलती है साथ ही इसके जबर्दस्त फायद होते हैं जी हां तो चली शुरू करते हैं आज की वीडियो दोस्तों अगर आपके पेट में जरा से भी दिक्कत है यानि कि अगर आपका पेट कब से जैसे कि जो भी होती है तो ऐसे में सूखे बेर खाना बहुत जबर्दस्त फाय देता है जी हां दोस्तों अगर आप ऐसा खाते हैं तो इसके आपको फायदे इतने मिलते हैं कि आपके पेट के जो भी समस्यां है वो दूर होती है फिर चाहे वह बदहजमी हो कब्स हो या प्रश्यम फॉस्फरोस मैगनेशियम पोटैसियम सोडियम क्लोरीन प्रचूर मात्रा में होता है जो कि आपके बॉड़ी के बहुत है दोस्तों बेर और नीम के पत्तों को पीश कर अगर आप सर पर लगाते हैं तो इससे आपके बालों की जो भी समस्यां है यानि कि गिड़ गबराहट उल्टी आना या पेड़ दर्थ की शिकायत होती है तो ऐसे में अगर आप बेर को छाच के साथ इस्तमाल करते हैं तो आपके सारी समस्या दूर होती है यानि कि गबराहट होना उल्टी आना और पेड़ दर्थ इसमें आपको बहुत आराम मिलता है आपको एक बा इससे आपको जबर्दस फायदे मिलते हैं बेर पर अगर आप नमक और कालीमिश लागा खाते हैं तो आपकी जो दोस्तों डाइशन की समस्या है इससे भी बहुत आराम मिलता है बेर ऐसी चीश है दोस्तों जो आपको बाजार में आराम से मिल जाएगी सर्दी का मौसम है त अगर आप बेर का सेवन करते हैं तो इससे जो भी अस्तमा के रोगी है या फोई जिनके डातों के समस्या होती है मसुगों के समस्या होती है उनमें बहुत आराम देता है तो बेर का दोस्तों अगर आप सेवन करते हैं तो कुल मिला के बात यह है कि आपके सर्दी में आपको कि पाड़ी को कि पाड़ी को